Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे अपनी वेजिटेबल्स की हार्वेस्टिंग शेयर करूंगा। कुछ वेजिटेबल प्लांट्स मैंने अपने टेरेस पे ग्रो किए हुए हैं और कुछ मैंने क्यारियों में लगाए हुए हैं। तो आइए आप भी मेरे साथ वेजिटेबल की हार्वेस्टिंग इंजॉय करें। तो ये देखिए एक छोटा सा पॉली बैग है और इसमें मैंने विंटर के फ्लावरिंग प्लांट्स लगाए हुए थे विंटर में। तो जैसे मैं अपने किचन वेस्ट का लिक्विड कंपोस्ट देता था अपने सभी प्लांट्स में, तो इसमें भी मैंने दिया और इसमें जो है कैप्सिकम का प्लांट अपने आप ही ग्रो हो गया। देखिए कितना हेल्दी ग्रो हुआ है। पहले मैंने सोचा ये मिर्च का है, लेकिन ये कैप्सिकम का है। तो ये छोटी सी लगी हुई है, तो इसे मैं तोड़ दूँगा, नहीं तो ये बाद में थोड़ी ज़्यादा मच्योर हो जाएगी। तो ये देखिए छोटी सी है, लेकिन अपने अपने घर में ही ग्रो हुई है बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से। देखिए कितनी क्यूट लग रही है छोटी सी। और ये कुछ टमाटर हैं, टमाटर के प्लांट्स तो मेरे पास बहुत ज़्यादा हैं, तो अब ये जो है एकदम लाल हो चुके हैं। तो हम दो दो तीन तीन डेली हार्वेस्ट करते रहते हैं, फ्रेश फ्रेश जैसे ज़रूरत पड़ती है वैसे निकाल लेते हैं। काफ़ी टमाटर के पौधे लगाए हुए हैं मैंने। और ये प्लांट काफ़ी पहले मैंने लगा दिया था विंटर में ही, तो ये थोड़ा अब जो है ख़राब होना स्टार्ट हो गया है। काफ़ी टमाटर इसके जो है हार्वेस्ट कर लिए हैं हमने पहले ही, तो अब ये धीरे धीरे ख़त्म होना स्टार्ट हो गया है। तो इनमें मैं लिक्विड खाद ही डालता हूँ, गोबर की खाद और जो है हमारी बनाना पील्स के जो छिलके होते हैं उनका लिक्विड कंपोस्ट वही देता हूँ। और कभी-कभी मैं इनमें जो चाय पत्ती होती है, यूज्ड चाय पत्ती होती है, उसे एकदम सुखा के अच्छे से धो के वो भी डाल देता हूँ। तो उसी का ये रिज़ल्ट है। और ये भी मेरे लास्ट ईयर का ही चिली का प्लांट है और इसे मैंने प्रून कर दिया, तो अब ये अच्छे से जो है फिर से ग्रोथ हो गई है। और देखिए कितनी चिलीज इसमें लगी हुई है, पहले भी मैंने आपसे शेयर किया है इसके बारे में। तो हम फ्रेश फ्रेश ही तोड़ते हैं, ये नहीं कि पहले ज़्यादा सारी तोड़ के रख दी। जब जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती है वैसे वैसे हम यहाँ से आराम से तोड़ लेते हैं। और ये मैंने क्यारियों में भी कुछ वेजिटेबल्स ग्रो की हुई हैं। और ये बैंगन देखिए आप, जो बिना खाद का है और बिना केमिकल का है, सिर्फ इसमें गोबर की खाद ही पड़ी हुई है। और देखिए इसकी शाइनिंग देखिए। और ये बड़े वाले बैंगन हैं जिनका जो है भरता बनाया जाता है वो वाले हैं। कितना हेल्दी है ये। और अभी जो है लेमन का सीज़न भी आ गया है, तो लेमन भी लगने स्टार्ट हो गए हैं। काफ़ी लगते हैं गर्मियों में, इसमें जो है नींबू काफ़ी ज़्यादा लगते हैं। और एक ये भी है, इसकी शाइनिंग देखिए आप कितना चमक रहा है। यही फ़ायदा होता है जब हम घर में ऑर्गेनिक तरीके से ग्रो करते हैं।
और यहाँ एक और छोटा सा लगा हुआ है, अभी ये और बड़ा होगा तो इसे हम बाद में तोड़ेंगे। और फूल भी जो हैं इन बैंगन पे काफ़ी लग रहे हैं और छोटे-छोटे फ्रूट्स भी बन रहे हैं। ये नहीं कि अकेले फूल ही लग रहे हैं, फ्रूट्स भी बन रहे हैं इनमें, काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। और ये देखिए, ये जो लंबे वाले बैंगन होते हैं वो वाले हैं। और यहाँ पे भिंडी भी ग्रो की हुई है, देखिए छोटी-छोटी भिंडी भी लगनी स्टार्ट हो गई है। लास्ट ईयर भी हम जो है नवंबर तक भिंडी हमने खाई थी। काफ़ी गर्मियों तक ये चलते रहते हैं, तो उसी का सीड है ये, उसी से ग्रो किए हुए हैं। और सारी लाइन बना के भिंडियाँ लगाई हुई हैं इनमें। और कईयों में अब फ्लावरिंग भी हो रही है, ये देखिए यहाँ फ्लावरिंग भी हो रही है। और यहाँ भी शिमला मिर्च के कुछ पौधे हैं। और ये जो शिमला मिर्च है ज़्यादा बड़ी नहीं होती है क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल का यूज़ नहीं होता है, अपने घर की है, गोबर की खाद ही सिर्फ पड़ी है। तो इनका जो साइज़ जो है छोटा ही रहता है, तो हम इतनी इतनी ही इनको तोड़ लेते हैं। जबकि इसकी जो है सब्ज़ी तो पूरी नहीं बन सकती, लेकिन हम इन्हें जो है मिक्स वेज में यूज़ कर लेते हैं और नूडल्स वगैरह या पास्ता वगैरह बना बना लें तो उसमें भी हम इसका यूज़ कर लेते हैं। तो ये देखिए आज की हमारी छोटी सी वेजिटेबल्स की हार्वेस्टिंग हो गई है। तो आप भी अपने छोटे से टेरेस पे हो या कहीं भी हो, क्यारियों में है, ज़रूर वेजिटेबल्स ग्रो करें, चाहे पुदीना ही लगाएं, मिर्च लगाएं, धनिया लगाएं। जब आप उनकी हार्वेस्टिंग करोगे तो आपको काफ़ी खुशी मिलेगी। और बाज़ार की केमिकल वाली वेजिटेबल्स जितना हो सके बचें। तो अगर आपको ये छोटी सी हार्वेस्टिंग मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening friends.